हेलो दोस्तों, YouTube channel monetization on होने के बाद क्या करना चाहिए? तो दोस्तों, बहुत सारे यूट्यूबर्स का ये क्वेश्चन है कि यूट्यूब जब आप यूट्यूब पर काम करते हैं, वीडियो पर वीडियो डालते हैं और आपका वन थाउजेंड सब्सक्राइबर और four thousand watch time complete हो जाता है और आप उसको मोनिटाइज करने के लिए आप चैनल को रिव्यू में भेज देते हैं और आपका रिव्यू होके आपका चैनल मोनिटाइज ऑन हो जाता है और आपको ही मेल पे बता दिया जाता है कि आपका चैनल मोनिटाइज हो चुका है। तो दोस्तों, उसके बाद का प्रोसेस क्या है, उसके बाद क्या करना चाहिए, मोनिटाइज चैनल मोनिटाइज होने के बाद क्या करना चाहिए? तो यहाँ पर कुछ कंडीशंस है, चार पांच कंडीशंस, तो वो मैं इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप आपको बताने वाला हूँ। आप लोग वीडियो के साथ कंटिन्यू बने रहिए दोस्तों। दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है राजीव कुमार और आप सबका AARYA & BHAVYA HINDUSTANI YouTube channel पर स्वागत है। दोस्तों ऐसे ही नए नए वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसे ही वीडियोस हमेशा लाते रहता हूं। तो चलिए दोस्तों, बिना लेट किए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा चैनल जो है मोनेटाइज हो चुका है। मैंने चौदह तारीख को रिव्यू में भेज दिया था, उसके बाद सत्रह मई को मेरा चैनल मोनेटाइज हो चुका है। आप देख सकते हैं ऊपर में लिखा हुआ है, मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ दोस्तों। Congrats, you have been accepted into the YouTube partner program, you can now monetize your videos and screen support. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैसेज आ गया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है earn money from your YouTube channel. अब यहाँ पर आप अपने चैनल से यहाँ पर मनी अर्न कर सकते हैं दोस्तों। तो क्या-क्या यहाँ पर करना पड़ेगा और क्या-क्या सावधानियाँ बरतनी पड़ेगी, वो सारी चीज़ें मैं आपको स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए मैं स्टार्टिंग से बता देता हूँ दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, हम क्रोम एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। उसके बाद राइट साइड में यहाँ पर एरो का निशान है, इस पर क्लिक करके और इसको डेस्कटॉप साइड पे कर लेते हैं दोस्तों। उसके बाद यूट्यूब पे ओपन करते हैं। यूट्यूब ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको मिल जाएगा दोस्तों, आपका जो चैनल है उसका यहाँ पर लोगो मिल जाएगा, उस पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे your channel है, your channel पर आपको क्लिक करना है। तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस होगा दोस्तों। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पर कस्टमाइज चैनल पर क्लिक कर देना है। जैसे ही कस्टमाइज चैनल पर क्लिक करते हैं ये रीडायरेक्ट हो जाता है वाई टी स्टूडियो में। उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ एक नया पेज ओपन होता है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ओपन हो चुका है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे पहला काम क्या करना है, आपको ये कंटेंट पे जाना है। यहाँ पर जो देख सकते हैं कंटेंट, तो इस पे जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पर आपका सारा वीडियोज़ आ जाएगा। तो यहाँ पर ये सारा जो है वीडियोज़ ये आपका मोनिटाइज यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा ऑन ऑफ। तो यहाँ पर दोस्तों आपका स्टार्टिंग में अगर मोनिटाइज होगा तो यहाँ सारे ऑफ रहेंगे, तो इसको आपको एक एक करके मोनिटाइज करना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, मैंने यहाँ पर बहुत सारा किया है तो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं दोस्तों आपका कुछ इस तरह से यहाँ पर शो करेगा, ऑफ ऑफ रहेगा। तो आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पर क्लिक करना है, ये जो ऑफ लिखा हुआ आ रहा है तो उसी जगह आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करते हैं दोस्तों यहाँ पर एक देख सकते हैं एरो का निशान है, इस पर क्लिक करना है, टिक। तो यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो ऑन का ऑप्शन आ रहा है, उसके बाद सिंपली यहाँ पर आपको सेव कर देना है। इसी तरह से आपको ऑन कर देना है, सारे वीडियोज़ पर आपको मोनिटाइजेशन ऑन कर देना है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं मैं किस तरह से कर रहा हूँ। यहाँ पर जैसे ही क्लिक करता हूँ ऑन ऑफ का ऑप्शन आ रहा है तो ऑन कर देना है। तो आप अपने सारे वीडियोज़ पर एक एक करके यहाँ पर ऑन कर सकते हैं और आपके चैनल पर मोनिटाइज हो जाएगा और वो जो है दोस्तों ग्रीन डॉलर का यहाँ पर शो करने लगेगा और आपके वीडियोज़ पर एड्स आनी शुरू हो जाएंगे। और दोस्तों यहाँ पर किसी किसी वीडियो में आप देख सकते हैं येलो कलर है, तो येलो कलर का मतलब है दोस्तों ये जो वीडियो है ये आपका जो है बहुत कम रन करेगा दोस्तों, ये लोगों के पास बहुत कम जाएगा और इससे आपको बहुत कम अर्न आएगा, आएगा लेकिन बहुत कम अर्न आएगा। और बाकी आपके चैनल पर वीडियोस पर ग्रीन डॉलर का शो करता है तो इससे आपको पूरा का पूरा यहाँ पर अर्न होगा दोस्तों। उसके बाद दोस्तों मैं आगे का और प्रोसेस बता देता हूँ। यहाँ पर आप एक एक करके भी यहाँ पर कर सकते हैं या तो एक बार में यहाँ पर आपको करना पड़ेगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर वीडियोज़ का ऑप्शन है, वीडियोज़ के ऑप्शन पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों तो उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं मोर एक्शन है और add app to playlist edit है, तो सारी चीज़ें हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर मोर एक्शन पर क्लिक करके दिखा देता हूँ क्या आता है। तो यहाँ पर तो शो नहीं कर रहा है, ऐड टू प्ले लिस्ट पे क्लिक करके दिखा देता हूँ, यहाँ भी नहीं दिख रहा है, एडिट पे दिखा देता हूँ। तो आप कुछ इस तरह से यहाँ पर ऑप्शन आता है मोनिटाइजेशन, देख सकते हैं यहाँ पर ये वाला मैं ऑप्शन में आ रहा है दोस्तों, आप देख सकते हैं। मैं बैक करके आपको दिखा देता हूँ, एडिट वाले में आ रहा है। तो यहाँ पर एडिट का ऑप्शन है, इसमें आप जैसे ही क्लिक करेंगे वीडियोस पर क्लिक करके तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मोनिटाइजेशन का ऑप्शन है। तो मोनिटाइजेशन पे जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पर आपको सेलेक्ट करने के लिए सब यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑन करने का है। तो आप एक ही बार में सारे को ऑन कर सकते हैं, तो एक एक करके भी कर सकते हैं या एक ही बार में आप सारे वीडियोज़ पर जो है ग्रीन डॉलर वो शो कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों मैं आपको और भी दूसरा तरीका बता देता हूँ कि आप किस तरह से कर सकते हैं। तो ये तो हो गया, यहाँ पर से कर सकते हैं। उसके बाद वाई टी स्टूडियो में आपको एक एक करके यहाँ पर अगर कर अगर आप वाई टी स्टूडियो से करते हैं दोस्तों तो यहाँ पर वीडियोज़ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको पेंसिल का आइकॉन मिलेगा, इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ऑन ऑफ का ऑप्शन रहेगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको ऑन पे जैसे ही क्लिक करेंगे, मैं दिखा देता हूँ, जैसे यहाँ पर ऑफ रहेगा इस तरह से, आप जैसे ऑन इस तरह से करेंगे तो यहाँ पर सारे ऑप्शन आ जाएंगे, ओवरले एड्स, स्पॉन्सर्ड कार्ड, ये सारा आ जाएगा। तो आपको एक एक करके टिक करना पड़ेगा यहाँ से, तब ये मोनिटाइजेशन ऑन हो जाएगा। और दोस्तों आपको मैंने यहाँ पर बताया जो क्रोम में, तो यहाँ से आप एक बार में ही सबको कर सकते हैं दोस्तों, एक साथ में सबको यहाँ पर आप मोनिटाइज कर सकते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पर आपको पहला काम यही कर लेना है, आपको सारे वीडियोज़ पर जो है मोनेटाइजेशन ऑन कर देना है ताकि आपके वीडियोज़ पर एड्स आने शुरू हो जाएं। तो पहला स्टेप ये हो गया। दूसरा स्टेप मैं बता देता हूँ दोस्तों, आप यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे मोनेटाइजेशन पर, तो मैं क्लिक कर देता हूँ इस पर। तो उसके बाद यहाँ पर कुछ इस तरह का ओपन होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों सुपर, सुपर पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो दूसरे स्टेप में यहाँ पर आपको ऑप्शन आएगा। मैंने इस पर ऑलरेडी वीडियो बना दिया है, आप पिछले वाले वीडियो को देख सकते हैं। तो यहाँ पर उसको जैसे ही सुपर, तो सुपर चैट और सुपर स्टिकर्स ये दोनों यहाँ पर आप ऑन कर सकते हैं दोस्तों। तो मैंने पीछे वीडियो बना दिया है, आप देख सकते हैं। आपको उसका वीडियो का लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल आएगा और आपको आई बटन पे भी मिल जाएगा, आप देख लेंगे दोस्तों। तो उसको सुपर चैट सुपर स्टिकर्स को कैसे ऑन करेंगे, या तो आपके ईमेल पर भी वो एक दो दिन में मोनेटाइज होने के बाद एक दो दिन में वो आ जाएगा दोस्तों। उसके बाद दोस्तों आपको और आगे क्या ध्यान देना है दोस्तों, आपको कभी भी अपना जो है वीडियोज़ वो आपके अपने मोबाइल से कभी नहीं देखना है दोस्तों। और ना ही दोस्तों यहाँ पर कोई कोई बोलता है क्या कि एक ही मोबाइल में दूसरे जीमेल अकाउंट को लॉगिन कर लेंगे, ईमेल आईडी को, और उसके बाद वीडियोज़ देखेंगे, तो बिल्कुल भी नहीं करना है दोस्तों। आपका आईपी एड्रेस जो है यूट्यूब पार्टनर प्रोग्राम के पास पहुंच जाता है और वो समझ जाता है कि ये जो है यहाँ पर गलत कर रहा है, ये एक ही मोबाइल से अलग-अलग आईडी चेंज करके और वीडियोज़ देख रहा है, तो उस पर आपका सीटीआर हाई हो जाएगा दोस्तों। सीटीआर का मतलब होता है क्लिक थ्रू रेट, यहाँ पर सीटीआर का फुल फॉर्म होता है क्लिक थ्रू रेट। तो वो जो है दोस्तों वो 15% से कम होना चाहिए, उसके ऊपर अगर ज़्यादा होता है तो आपको प्रॉब्लम्स आ जाती है, आपका जो है एक महीने के लिए आपका चैनल जो है वो डिमोनिटाइज कर दिया जाता है। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है, आपको अपने मोबाइल से कभी भी आपका खुद का वीडियो नहीं देखना है और ना ही ईमेल आईडी चेंज करके देखना है। और दोस्तों एक बात और, आ, किसी किसी का सवाल ये रहता है कि मैं दूसरे मोबाइल में हॉटस्पॉट जोड़ के नेट कनेक्शन ले लूँगा और उसके बाद उससे मैं देखूँगा, तो वो भी नहीं करना है दोस्तों, क्योंकि आपका आईपी एड्रेस उस, उस मोबाइल से कनेक्ट हो जाता है और वो पहुंच जाता है यूट्यूब पार्टनर के पास और वो समझ जाता है कि आप यहाँ पर गलत कर रहे हैं। तो दोस्तों आपको कभी भी ये ध्यान रखना है हमेशा कि आप कभी भी यहाँ पर गलत नहीं करेंगे दोस्तों, आप अपना खुद का वीडियो खुद से नहीं देखेंगे। तो ये हो गया। उसके बाद दोस्तों आपको हमेशा चेक करते रहना है दोस्तों, आपको गूगल एडसेंस अकाउंट को ओपन करके और रिपोर्ट पे वहाँ पर जाके और आपको बराबर यहाँ पर आपका नया चैनल मोनेटाइज हुआ है तो आपको बराबर देखना पड़ेगा कि आपका जो है सीटीआर हाई तो नहीं हो रहा है। कभी कभार अगर हो जाता है सत्रह अठारह तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगा दोस्तों, लेकिन आपका बराबर नहीं होना चाहिए, तीन बार चार बार तीन दिन चार दिन लगातार नहीं आना चाहिए दोस्तों। आपका एक बार हो जाता है तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। तो आपको सीटीआर अगर हाई हो रहा है तो आप क्या करेंगे, जिस जिस वीडियो पर आपका ज़्यादा वॉच आता है, मतलब जिस पे ज़्यादा व्यूज आता है, तो उस पर क्या करेंगे आप जो है वो स्किपल स्किपवल वाला जो है उसको आप बंद कर देंगे। उसके बाद देखेंगे नॉर्मल हो गया सात आठ पाँच, तो आप उसको फिर से ऑन कर सकते हैं दोस्तों स्किप एड्स को। तो दोस्तों इस तरह से यहाँ पर आपको ChannelMonetize के बाद ये सारी काम कर लेना है दोस्तों। और तीसरी बात दोस्तों, यहाँ पर आपका जो पिन वेरीफाई कर रहे हैं तो वो डाकिया जो पहुँचाने आएगा तो उसको करने के लिए आपके पास दस डॉलर जमा होना चाहिए दोस्तों। टेन डॉलर्स जब जम एक इकट्ठे हो जाएंगे, जमा हो जाएंगे, तब आप अप्लाई कर सकते हैं पिन का। उसके बाद डाकिया के द्वारा, पोस्ट मास्टर के द्वारा आपके पास पिन आएगा, आप उसको वेरीफाई करेंगे, अकाउंट वगैरह उसमें फिल करेंगे। तो उसका भी मैं वीडियो आगे बना दूंगा दोस्तों। उसके बाद आपको फर्स्ट पेमेंट लेने के लिए दोस्तों एक सौ डॉलर आपको होना चाहिए। हंड्रेड डॉलर्स जब पूरे हो जाएंगे आप फर्स्ट पेमेंट ले सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था कि आप मोनेटाइज आपका चैनल होने के बाद आप क्या करेंगे। तो इसमें मैंने, मैंने सारा चीज़ क्लियर कर दिया है आपको स्टेप बाय स्टेप। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें दोस्तों। अगर आप हमारे इस चैनल पर नया हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख लें ताकि जब भी मैं ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो लाऊं तो वो सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो मिलते हैं फिर एक नए नॉलेजेबल वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। Thank you दोस्तों।